नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। तो आज हम बात करने जा रहे हैं mahtari vandan yojana 2024 क्या है। तो महिलाओं को एक हज़ार रुपये सरकार की तरफ से धनराशि दी जा रही है। यदि आपने अभी तक इसके लिए आवेदन नहीं किया है तो 20 तारीख इसकी अंतिम तिथि है, यानी कि 20 फरवरी। तो आप समय रहने से पहले इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने होंगे और कैसे आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, तो संपूर्ण जानकारी आपको हमारी इस वीडियो की मदद से मिलने जा रही है। तो बात करेंगे जहां छत्तीसगढ़ राज्य के लिए यह महत्वपूर्ण योजना सरकार की तरफ से चलाई जा रही है, जिस योजना का लाभ आप सभी को सिर्फ विवाहित महिलाओं एवं विधवा महिलाओं को इस योजना का लाभ दिया जाएगा, जिनकी वार्षिक आय दो लाख पचास हजार रुपये से कम है, वही यहाँ पर इस योजना का लाभ ले सकता है। और वहीं यह महिला जो है वह छत्तीसगढ़ राज्य की निवासी होनी चाहिए। तो सबसे पहले इस योजना के लिए दस्तावेजों की बात करें तो आप सभी के पास सत्यापित जो, अ, फोटो है वह आप सभी के पास होना चाहिए। फॉर्म में आपको चिपकाने के लिए आपको यहाँ पर क्रॉस साइन करना होगा और वहीं आप आधे में जो आधे में फ़ोटो में आप साइन करिए और आधे में आप कॉपी पे अपने यहाँ पर फॉर्म पर साइन करने होंगे। वहीं स्थानीय निवासी के संबंध में निवास प्रमाण पत्र आपके पास, राशन कार्ड, इनमें से कोई भी दस्तावेज आप लगा सकते हैं। वहीं स्वयं एवं पति का आधार कार्ड, आप दोनों का आधार कार्ड यहाँ पर लगा लेंगे। वहीं स्व स्वयं का यहाँ पर पति का या अप, अपना या दोनों का यहाँ पर पैन कार्ड यदि हो तो वह भी आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा। वहीं विवाह का प्रमाण पत्र पंचायत, ग्राम पंचायत और वहीं स्थानीय निकायों द्वारा जारी किया गया प्रमाण पत्र आप सभी के पास होना बहुत ज़रूरी है। वहीं विधवा होने की स्थिति में पति का यहाँ पर मृत्यु प्रमाण पत्र आप सभी को यहाँ पर लगाना होगा। वहीं बात करेंगे परित्यक्ता होने की स्थिति में समाज द्वारा जारी वार्ड ग्राम पंचायत द्वारा जारी प्रमाण पत्र आप सभी को यहाँ पर लगाना होगा। वहीं दसवीं बारहवीं का यहाँ पर प्रमाण पत्र यानी कि जो दसवीं बारहवीं का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर लगाना होगा। यदि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड और मतदाता यानी कि पहचान पत्र है, वह भी इसमें से कोई भी एक आप प्रमाण पत्र के तौर पर लगा सकते हैं। वहीं जो पात्र हितग्राहियों का बैंक खाता यानी कि आपकी पासबुक, बैंक पासबुक की छायावृत्ति आपको लगानी होगी। वहीं चालू खाते का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर लगाना होगा, जो बैंक से जुड़ा हो, ई के वाई सी करा हो, डी बी डी के माध्यम से चालू हो। इस योजना का लाभ आप सभी को डी बी डी के माध्यम से मिलेगा। वहीं बात करेंगे स्व घोषणा पत्र आपका यहाँ पर फॉर्म आपको लेना होगा और इसमें नोटरी की आवश्यकता नहीं है, तो आप सभी ध्यान दें, स्व घोषणा पत्र भी आपको लगाना होगा। उपयुक्त के संबंध में आप सभी के लिए जो धनराशि है और इसके बारे में हम बात करेंगे कौन-कौन से फॉर्म आपको यहाँ पर किस तरह से आपको यहाँ पर फिल करने होंगे, तो चलिए उस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं।
यदि आप विधवा हैं, यदि आप यहाँ पर विधवा हैं तो आपको यहाँ पर मृत्यु प्रमाण पत्र अपने पति का लगाना होगा, प्रमाणित किया जाता है। तो श्री आपका नाम और पिता का नाम और यहाँ पर आयु, आपको जाति और निवास वार्ड, आपको ग्राम पंचायत, साथ में ग्राम पंचायत नगर निगम यहाँ पर निकाय लिखना होगा, जिला यहाँ पर लिखना होगा, वहीं मृत्यु की दिनांक आपको यहाँ पर लिखना होगा और स्थायी स्थान कौन सा था वह भी आपको लिखना होगा जहाँ उनकी मृत्यु हुई थी। तो इस संबंध में मृत मृतक की पत्नी श्रीमती आपका अपना यहाँ पर नाम, खुद का यहाँ पर नाम लिखना होगा, यहाँ पर पति का नाम यहाँ पर और उनके यहाँ पर पिता का नाम लिखना होगा। इस तरह से आपको यहाँ पर यह वार्ड प्रभारी का यहाँ पर आपको यहाँ पर साइन भी कर लेने होंगे। तो यहाँ पर अग, अगला डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो विवाह प्रमाण पत्र आपको यहाँ पर लगाना होगा। विवाह विवाह प्रमाण पत्र में आपको यहाँ पर प्रमाण जो श्रीमती अपना नाम, पति का नाम और यहाँ पर आधार कार्ड संख्या, ग्राम कौन सी है, ग्राम पंचायत आपको लिख लेना होगा और यहाँ पर आपको जनपद यानी कि जिला आपको यहाँ पर जिला जनपद पंचायत पंचायत लिखना होगा, पंचायत और जिला। और इसके बाद आप अपना यहाँ पर नाम आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो यहाँ पर इस तरह से इसे करके आपको दिनांक लिख लेनी होगी और लास्ट में आपको यहाँ पर अपने यहाँ पर जारीकर्ता जो जारी कर रहा है उसके हस्ताक्षर यहाँ पर कर लेने होंगे। वहीं परिपक्वता प्रमाण पत्र आपको यहाँ पर इस तरह से आपको यहाँ पर फॉर्म ले लेना होगा और फॉर्म लेने के बाद यहाँ पर प्रमाणित किया जाता है कि श्री अपने अपना नाम, यहाँ पर पति का नाम, साथ में आयु, जाति कौन सी है, वार्ड, ग्राम और यहाँ पर यह सभी आपको यहाँ पर फील कर लेने होंगे। विवाह यहाँ पर जो हुआ है उसका नाम, विवाह कहाँ हुआ उसका यहाँ पर फॉर्म भर के आप सभी को यहाँ पर अपना नाम अपने पति से अलग होकर परिपक्वता के जीवन यापन कर रही हैं तो अलग हैं तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर फॉर्म यह भर लेना होगा। तो यहाँ पर आपको सिग्नेचर भी यहाँ पर कर लेने होंगे। तो अगले फॉर्म की हम पर बात कर लेते हैं। तो अभ्यर्थी का जो घोषणा पत्र होगा इसमें आपको यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट लगाने होंगे, बैंक जो पेंशन का जो पेंशन जिसमें आती है भुगतान हेतु खाता संख्या खोला गया है उसका यहाँ पर नंबर लिखना होगा। बैंक खाता के साथ साथ IFSC code, Aadhaar card, mobile number और वोटर आईडी नंबर आपको लिखना होगा और आपको अपना यहाँ पर नाम लिख लेना होगा। दिनांक लिखने के बाद आपको यहाँ पर अपने सिग्नेचर कर लेने होंगे। तो इस तरह से आपने यहाँ पर प्रधान, ग्राम प्रधान के हस्ताक्षर भी आपको यहाँ पर कर लेने होंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पर इस फॉर्म को आप लेकर भर सकती हैं। वहीं आप सभी को इस तरह का एक फॉर्म और लेना होगा जो इस तरह से देख सकते हैं। तो इसमें आप सभी पेंशन योजना का नाम और बीपीएल नंबर कौन सा है यदि है तो वह भी लिख लेना होगा। वार्षिक आय भी यहाँ पर लिख लेनी होगी और आवेदक का यहाँ पर अपना नाम और साथ में पति का नाम, जाति कौन सी है, स्थायी स्थान कौन सा है आपका, यहाँ पर सब आपको फील कर लेना होगा। पोस्ट और यहाँ पर आपको तहसील, विकासखंड, साथ में आपको जनपद और जन्म तिथि आपको आयु के हिसाब से आपको यहाँ पर जो भी आपके वोटर आईडी में है वह सभी आपको यहाँ पर फिल कर लेने होंगे। तो इस, इस तरह से आप सभी यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स ऑफलाइन तरीके से भरकर अपने नज़दीकी कहीं भी आपका शिविर लग रहा है ग्राम पंचायत में तो आप वहाँ पर जमा करके इन सभी डॉक्यूमेंट्स को जमा कर लीजिए। तो ऑफलाइन तरीके से आप सभी का यहाँ पर 20 तारीख से पहले आपको जमा कर लेने होंगे। तो यदि आपने अभी तक इस योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए फॉर्म फिल नहीं किया है तो जल्द ही फॉर्म फिल कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की हेल्पलाइंस के लिए भी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, आपकी हेल्प यहाँ पर जरूर की जाएगी। तो मिलते हैं आप सभी को इसी तरह की नई योजनाओं से जुड़ी नई जानकारी के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye and take care.